तुडेंस नवभाटी परिवार में आपका स्वागत है आज का टॉपिक है हमारा पार्टिकम निर्मान के सोबान जो हमारा पार्ट पूचल रहा था पार्ट जो हमारा प्रेथम था उसमें मैंने आपको उदेश ये की बारे में बताये था जो सेकंड मैंने वीडियो बताई थी उसमें मैंने आपको आज का फ़र टॉपिक था हमारा हम मैंने बता था कि पार्टिकम के जो उदेश ये होते हैं उन्हीं हम किस तरह से निधारिक करते हैं इसके बारे में आज का जो हमारा तॉपिक है वो है अधिगम अनुभवों का चय अधिगम से मतलब होता है सीखना और सीखते कौन है विद्धार्थी तो इसमें कर जाता है कि अधिगम चात्र के जो हम ज्यान अर्जित करता है जो ज्यान अर्जित करते हैं उससे है अर्था ज्यान अर्जित करना वो किस तरीके से इन अनुभवों का उसमें समावेश करते हैं घिस तरीके से व समावेश होता है अगर हम देखें कि विध्यार्ती क्या करते हैं अपने विशे तो उलूमूख बनाते हैं और उसे किस तरीके से आगे लेजाना है यह हमारा अनुखके अंदर छुका होता है जितने व हम अनुखक ग्रैंड करते हैं उतना हमारा ज्राइन बढ़ता हुआ कर दो हो जाता है तो इसमें अगर हुआ हम विशय पर बारती किस परिके से अपने उसको बहुत जादा लुची लेकर पढ़ने लगते हैं यह उसमें को जादा प्रासी बैसी सीखते हैं तो तो वह रहुता उनका अनुभव का समखवेश क्योंकि वह उस चीज को अनुभव करके दो करें और यह उसके अंदर उनकर आपना ज्यान जो अरजित करते हैं उसका वड़न किया गया और इसी से वो अपने विशे को उन्मुख बनाते हैं यह हमारे अधिगम में आता है कि अधिगम ही एक ऐसा होता है जो हमारी संभूर किस तरह से हमें पढ़ाना है कि विधी और हमारे कार्य प्रणामी इस अधिगम में ही छुपी हुई रहती है क्योंकि इसी के मार्ध्यम से ही सिख्षक बच्चों को सिखाते हैं तो उनका जो सिखाने का तरीका भी उनकी अनुखों पर है कहते हैं हम जितना हमारा एक्स्प्रियंस होता है हम उतना अच्छा बच्चों को सिखा पाते हैं और बच्चे उसको सीख पाते हैं तो इसके लिए करते हैं उसके लिए हमारे में हमारी वीडियों में हमारी क्रियाई चुपी हुई होती है तो कहते हैं कि अधिगम के अंदर हम किन-किन बातों का समाविश करते हैं यह बताने जा रही हूं कहते हैं कि अंदर हो का समाविश को कटे हैं इस अधिगम में इस अधिगम फ्रेखिय को सरल बनाने के लिए कि चात उसे जल्डी से सीख सकें जो सिक्षब चुर बताना चाहरह है है उसे हुँ जल्दी से जल्दी यह सरल परीके से उसे ग्रैन करें और आसाली से समझ सक Pep आसाल से समझ सके इसके लिए हमारे अनुभों का समावेश होता है अदिघम में हम जो समाइन करते हैं वो क्योंकि हम उस प्राक्रिश को जो बच्चे पढ़ने जा रहे हैं हम कहते हैं पाठ्टे क्रम का हमारा होता है निरधारिक करने के लिए जिसे हम कहते हैं कि सरल से कठीन की ओड अठाध हम उसे जितना जल्दियों से आसा में से समझेगी तो जब हम अधिगम कर बाते हैं विश्य के बारे में तो उसके अंदर भी हमारा अनुगों चुपा होता है और अनुगों के माध्यां से हम उस जटिल से जटिल प्रिक्रिया को या कहें जटिल से जटिल टॉपिक को हम सरल बना देते हैं तो अधिगम प्रक्रिया में अनुभोव का समावेश होता है उस प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए सेक्टिंग है अमारा विदियो का प्रयोग में लाने हैं कुँ जब हम अधिगम करने में हैं तो कहता है अधिगम करने के लिए हम विभीन जो सिक्षक होते हैं वो विभीन विदियो का काम में लेते हैं और उन विदियोगों उन्हें किस तरीके से प्रयोग में लेना है या कहां उन्हें प्रयोग लेना है यह हमें कौन से कहता है अमारे अनुभव कि हमें किस तरीके से कहता है अनुभव ऐसा होता है जो ह यो कारिय करने का ने हमें रहे हैं इसके और भी परीयों करना भी चीछ रिए को कि हमें किस मेंतर से विध्यार्थी को सिखाना है नैसे हमाना प्रेक्रिया को पूले निर्देशित करना कि हम जब कालिय करने हैं तो हम उसे निर्देशित करते हैं उसके लिए संगठित करेंगे उसे किस तरह से हमें उसे निर्देश करना था उसे किस तरीके से आगे बढ़ाना है किस तरह से चलाना है तो जो है तो कि सकता है कि पहले 대한 किया हुआ है कि ये उसका कारिया करना तो अनुभाऊ सब्सक्राइब करने के वह निर्देशित करता है कि हमें किस तरह से वह बारिय करना है हम क्यों करते हैं क्योंकि जब सिक्षक हमें पढ़ाते हैं या करें कि हगर हम व्यक्ति हमें किसी जिसका ज्यान दे रहा है हम यहां सिक्षक के बात करें हैं कि Сिक्षक जब हमें पढ़ाते हैं या हमें ज्यान देते हैं तो वह किसी ना किसी विधी के दूरा देते हैं और विधी कहते हैं विधी और क्रिया दोनों एक दूसरे के एक सिक्के के दो पहलू होते हैं जिस तरह के से सिक्का दोनों तरफ होता है उसी तरह से विधियां और क्रियां दोनों ही साथ साथ चलती है अगर विधी ना हो तो क्रियां नहीं चलती क्योंकि विधी के अंदर ही क कर दोनों साथ चल्ले वाली है जैसे हम करें कि जब विद्धियां करते हैं परियोजदा करते हैं निर्देशित करते हैं और व्याख्यान करेंगे तो हम कहते हैं सिख्षक जब हमारी प्रक्षा में आते हैं यापना को टॉपिक लेता है तो सबसे पहले का करते हैं वह लेक्चर देने हमें विध्यार्ती को क्या क्या उसमें व्याख्यान दिया उन्होंने और उस व्याख्या और चल रही है साथ साथ बोल और बुच्छ को से पूछेंगे और विध्यारतिया इस टौपिक से रिलेटेड़ को अपनी चर्चा करेंगे जो चीज अगर विध्धार्थी को समझ में नहीं आई तो विध्धार्थी सिख्षक से पूछे हैं और सिख्षक हो सकता है कि अपने कहे हुए या अपने व्याठ्षान में से कुछ मैध कुन बाते विध्धार्थी से पूछ सके और उनके प्रिष्ट के उत्तर कौन देगा विध्धार्थी यहां भी उनकी क्रिया बराबर चल रही है उसकी परियोस्ता बनाएगा कौन सिख्षक कि जो मैंने पढ़ाया है अब उसे आगे कि इस तरह से अप्लाई करना है बच्चों का कोई पाउब देकार या हमके उसके टैस्ट लेकार इन सब चीजों का समाविश तो इसी सिरी की ठेकल करेंगे के तो अगर हम कहें की अलग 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 मुशे पे लिए अलग बिध्या काम में लेते हैं और उनके साथ आध हमारी क्रियायें क्यो Marcus और प्ड़ गोई गर लिए हम कहीं वार ने जाते हैं बच्चों को उस चीज़ का जीन देना चाते हैं तो हम फुल्य चाने हो सब्सक्राइद में और किसी परेट इस चीज के बारो वन हो सकता है हम विद्यो में विधियार्थी की किडियाई भी चुप हुई हो जी पने सकते हैं प्रजब करने के लिए किन बातों का हमें भान ड़कना चाहिए या हम गाए हमें कौन सी चीज़ें के लिए साफधानी रखनी चाहिए कि हम जब ये कारिये करें तो हमें ऐसे कौन सी साफधानी हमें रखनी चाहिए तो सबसे पहला हम पहेंगे उद्देश्य सबसे पहला हमें हमारा उद्देश्य जब हम अधिगम अनुभोग करवा रहे हैं तो उन अनुभोग का समावेश करने के लिए हमें ये जान पर रखना रहे हैं कि क्या उन अनुभोगों से हमारे उद्देश्यों की पूर्ती हो रही है तो अधिगम अनुभव में हमारे उद्देश्य पूर्ती करने की शंता होनी चाहिए जिससे के विधार्ती के जो उद्देश्य होते हैं, जो लक्ष होते हैं, जो वो कारिय करना चाहरा है उस कारिय की पूर्ती यहां होनी चाहिए सेकंड है हमारा उपयोग, कहते हैं कि जब तक जो कारिये हमारे लिए उपयोगी नहीं होता है, हम उस कारिये को नहीं करते हैं तो यहां अनुगों भी हमारा ऐसा होना चाहिए कि जो हमारे लिए उपयोगी हो, अर्थार्थ वो हमारे उपयोग में लाने लायक हो तो जो कारियать हम कर लहे हैं उस कारिया को पूरा करने के उप्योग में हमारा अनुभोवव ना चाहिए अधेश ने लिए उसको उप्वयोगी बनाने के लिए हमें हमारे अनुभोव क स्सम्भावना कि किस तरीके से हमें कहते हैं कि कितना समय लगने वाला है या हम इसी कहते हैं कि हमें इस कारे को करने में कारिये को हम पूरा कर रहे हैं वो कारिये हमारा कहा तक पूरा हुआ यानि कि यह हमारी संभावना पर है हमारे कारे करने की संभावना कि हम किस तरह से इस कारिये को पूरा करते हैं तो यहां पर आगेट लेकर चलते हैं जो हमारी संभावनाई होती है उन सारी संभावनाव की पूर्टी करने वाला अमारा अधिवन अनुवन होना चाहिए हमें पता होना जाहिए कि हम जो कारियव कर रहे हैं उसे कितना समय लगने वाला है उस कारीय को करने से हमें इक्राव होने वाला है उन सारे संभावनाओं की पूर्थी करने वाला होना चाहिए फिर है अभी प्रेडित करने वाले हमारे अनुभब होने चाहिए जो कि हमें motivate करें कि हम जिस कार्य को कर रहे हैं वो 100% हमारा कार्य पूरा होगा ऐसे हमारे अनुभूरों का समावेश होना चाहिए तो कहते हैं जो हमें अभी प्रेडिक करें, हमें प्रेड़ना दें ऐसे हमारे यहाँ पर पाठ्थी ड्रम दोना चाहिए और ऐसे ही उनके दर हमारे अनुभूरों का समावेश होना चाहिए फिर है चिंदक कोशलों का विकास कहते हैं जो scaling development है इसमें वो कौन सा वाला होता है thinking का, कहते हैं कि सोचने समझने के कोशल का विकास करता है अनुभू क्योंकि जब हम कारिये कर रहे हैं विपिन अनुभू का समावेश कर रहे हैं या हम अपने ही अनुभू को दुबारा हम उसको प्रियोग में ले रहे हैं तो जब हम कोई कारिये करेंगे तो हम पूरी तरह से सोच विचार कर करेंगे यहां हम सोचने समझने की शम्ता जागरत होगी हम जादा से जादा सोचें के उसके बारे में कि यह हम जब यह कारी हमने पहले किया था तो हमारी समित क्या तूटी आई तो हमारे क्या चिंतन होगा कि वो तूटी हमारी वापस रिपीटर ना हो तो यहां हम जादा से जादा सो वो हमारे चिंतन कोश्रों का विखास करता है हमें सोचने समझने की शम्तापत और ज्यादा गहरा असर करता है फिर हमारा पूर्ड विखास कहते हैं कि जो हमारा अनुभव है वो हमारी पूर्ड विखास भी करता है इस तरिके से यह हमारी समयनत्मक भावात्मक और मनोक्रिया क्रियां इसमें विकास होता है इन तीनों की क्रियां के दॉआ ise की अपने लक्ष की प्राक्ति और अपने उदशे की प्राक्ति करते हैं क्रैशतन में करेंगे यहां हमारी सारेहिक औरमाणिक उफित विरें मैं शुरू होँगी हम दिमाग से सोचेक भावात्मक में मनों हुत्य को करते हैं। मनुष्वम्हा प्राणी है जरूर होगा तो इसमें वह अपनी किरिया है तो इसमें कहते हैं आनुभाव है वह सभी किरिया हैं को विखास करती है प्रते समाल प्रते हैं फरचता है पेर हुआरा आफशक्ता और रूश्यों की अभिव्यक्ति कहते हैं कि कई अपने विचारों को व्यक्त्र नहीं कर पाते हैं तो यहनाहीं हमारे आफ्षक्तवों और हमारे विचार व्यक्त करना भी हमें कौन सी काता है हमारे अनुभोग तो ये हमारे अधिगम अनुभोगे चैन के बारे में मैंने आपका जो टॉपिक था इसके बारे में बताया था मैंने सबसे पहले मैंने बताया था कि हमारे इसमें कौन कौन सी चीजें बोनी चाहिए जिसके लिए हम इसका चैन करते हैं तो पहला कर हमारा अधिकम प्रेक्रिया सुगम बनाने के लिए करते हैं सेकिन फार विद्यों को प्रियोग में लाने के लिए करते हैं कि हम किस तरह से विद्य को काम में लेंगे पिर रहा हमारा प्रोगिया को पूर निर्देशित करने के लिए आज मों किस तरह से प्रोगिया को प्र्यूग में लेते हैं इस mathematics के अंदर हमfiction को प्रियोग में मिरते हैं और Aujourdीन्त के साथ हमारी प्रियाय चलते कि परश्कर एक गूस्रे को तीम पिर में आपको बताया है कि जो हम चैन कर रहे हैं उसका चैन क्यों करते हैं कि यह सब्सक्राइब कि अपने उद्देश की पूर्ति के लिए यानि हमारा वह कहते हैं कि सिर्फ पराइश होना चाहिए हमारा निर्वी भी नहीं होना चाहिए हमारा उद्देश का समझा चाहिए फिरका हमारा उप्योग कि किस तरीके से हम अनुभव का उप्योग करते हैं एसा अनुभव ऐसा होना चाहिए जो हमारे जीवन में हमारे लिए उप्योगी बन सके फिरका संभावना कि हमें किसी कार्य को पूरा करने के लिए हमारी जो सारी संभावना ही होती है उन संभावना की हमारी पूर्टी भी कौन करवाता है हमारा अधिगा मनुगोव फिर ना हमारा अभी प्रेणना की हमारा अधिगा मनुगोव ऐसा होना चाहिए जो की हमें प्रेणित करें हमें प्रेणना दें पिर हमारा चिंतन कोष्टों का विकास की हम यहाँ पर अधिगा पावर समिट करथे हम इस तरह से हम अमारी सोचने शम्ता की सोचने समझने की सम्ता का विकास करें विकास विकास कह healthy बढें कि अर्याइब गयुद को इसमें समर्दातना आत्मावबातना और मुंपया था इन- تीनों किरियाओं का इसके इंदर समाली होता है अभियक्ति विसके को हमारा इंद्रेस को ँसकी भी वियक्ति या उसका वी प्रियोगम् से करते हैं हमारे अनुलेधु under लेकिन में विल्यांता signal से पहले कि जस प्रक्रिया से गजरते हैं उस प्रक्रिया का मैं आपको प्धा वर्दन करते हैं व्यां प्रभाई हैं जो हम जो कारिय कर रहें जब हम कोई करते हैं विस पूरा करने की लिए हमीं वर्ता हमें पड़नों की आफ्शत्ता होती है तो इसमें पार्टिक्रम जो लोग करवा रहे हैं विशय वस्तु का चैन कर रहे हैं तो उस विशय से संबंदित हमें किन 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 चीजों का हम प्रयोग में ले सकते हैं लेकिन प्रयोग करते हैं हम यह कह देते हैं कि अगर हम आसिस्टी पढ़ा रहे हैं तो इस चीज के बारे में जान दे रहे हैं उससे रिलेटेड हमें जिन जिन प्रयोग की आशकता होती है वह हमारे संसादर होते हैं तो कहते हैं कि हम जब ज्यान पाठ्ठी क्रम बनाते हैं तो पाठ्ठी क्रम हमें संसादरों की पहचान करवाता हैं कि हमें किस विशय वस्तु के लिए बहुत क्राहżej हमें कि सूपकरन की आशकता होती है यानि कि हम जब पढ़ाते हैं यह जिस वीशय को पढ़ाते हैं उसके लिए वालग अलग विदियो का प्रयों करते हैं वह विदियो करना बी हमें कौन सिखता है हमारा विधिया काम में लेंगे यानि कि विभिन विषय बस्तों के अनुसाद हम विधियों का यहां पर चयन करते हैं और उन विधियों का चयन करना भी हमें हमारा पाठिकम ही सिखाता है फिर हमारा फूर्व परिक्षन कहते हैं कि जब हमारा पूर्व परिक्षन पर निधारित होता है क्योंकि जब बच्चा पढ़ता है या सिख्षक उसे पढ़ाते हैं तो पढ़ाने से पहले उसका पूर्व परिक्षन लेते हैं और जब वो सिखा देता है उसके बाद में वो उस चीज़ को जो उसने पहले पूर्व परिक्षन किया था उसमें और उसमें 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 उ विज्ट को पूर में परिशनल लेते हैं उसके बार में हमें मुल्यांगर्ण करना हमारे असान हो जाता है आधा है वह कहते हैं कि सिट्शन विदी जब हम निरधारित करते हैं तो उसके लिए कि हमें विशय से संबंदित होनी चाहिए और हम जो उग्देशे लेके चल रहे हैं और उग्देशे के अनुग भी हमारा सिक्षन विधी भी होनी चाहिए अधिगा मिस्तर को देखते हुए हमें सिक्षन विधी का चैयन करना चाहिए कि सिक्षार्थी का अधिगा मिस्तर कितना है या उनका है उनकी शारेरी गौन मानसिक योगिता के आधार पर हमें उनके अधिगा मिस्तर को जाचना होता है और उसी के आधार पर हमें विधीयो का यहां पर जब विदी काम में लेते हैं, तो हमारे यहां सिक्षक की योगता भी मैप्रिकॉन होती है, क्योंकि जब जिस प्रिदी का प्रियोग, अगर सिक्षक शुम नहीं जानेंगे, तो वो विध्यार्ति को भी उस चीज के बारे में नहीं सिखा सकेंगे, इसी लिए हमें स पर शिक्षक की योगता पर हमारी उगिदियो का चैयन करना चाहिए हम यह नहीं कर सकते हैं अगर SST के अध्यापत है तो हम उस्ती स्क्षक के आध्याओं के सकते हैं क्योंकि वह उसले क्रिशक आ CC UK ऐसले कि यूणिच एक आधार ही हमें थित्याओं करना चाहिए ये हैं अमारा पूर्व आधिगम आउसर जब बच्चे ने सीखा है तो पहले क्या सीखा इसका भी हमें ध्यान के रखना ची definis का फूर्व अधिगम उस्तर, कि बच्चे का पहले का सीथने का स्तर क्या है और आप जब शिक्षर में सिखाया है बक्चे को तो उसके अभिभव में क्या परिवर्तन आया है ये परिवर्तन जानने में लिए हम इन विद्यों का प्रियोग करते हैं अब है हमारा लास्ट वे मुल्यांकन कहते हैं मुल्यांकन क्यों करते हैं क्योंकि विध्यार्ति के मुल्यांकन में हम विध्यार्ति के मुल्यों का उंकनन करते हैं और इस मुल्यों का उंकनन के साथ पर करते हैं हम कहते हैं कि हमारा मुल्यांकन कैसा होना चाहिए निरंतर हैने कि मुल्यांकन हमारा निरंतर चलता रहना चाहिए और निरंतर कैसे चलेगा हो सकता है कि सिक्षक पढ़ाएं अभी बच्चों से प्रेश्न पूछें अभी बच्चों से प्रेश्न के टेस्ट दे एक्जाम ले या हम पहें कि निरंतर प्रेक्रिया हमारी जो करोता है यह हम बच्चे की पूरी activities मुल्यांकर पर हम विद्ध्यार्थी की सारी किरियाओं च्राक्रियाओं आफ्य बोधे सब्स् t हमारा निदानात्र होता है उसके लिए हमारी सिखषण क्या करते हैं उसके उप्चानात्र करते हैं उस समश्य को दूर करते हैं चयल्ड और मुल्यानकन से पहले होने वाली सबी प्रत्रियों के बारे में आपको बताया है धन्यवाद